आज की video में मैं आपको smartphone से जुड़े आठ ऐसे tips और information दूंगा जिसे हर एक smartphone यूजर को पता ही होने चाहिए। तो video को एंड तक देखें क्योंकि शुरू से लेकर आखिर तक की information बड़े काम की साबित होंगी। यूजर्स द्वारा सबसे ज़्यादा की जाने वाली मिस्टेक है रिसेंट ऐप को बार बार क्लियर करना। बहुत से लोग सोचते हैं कि ऐप को रिसेंट टास्क से क्लियर कर देने से उनके रैम क्लीन हो जाते हैं और उनका Phone भी स्मूथ चलने लगता है, लेकिन ऐसा करना आपको आज से ही बंद कर देना चाहिए, क्योंकि जब आप किसी ऐप को रिसेंट ऐप से किल करते हैं तो वो ऐप बैकग्राउंड में चलना बंद हो जाता है और जब आपको उस ऐप की फिर से ज़रूरत होती है तो वो ऐप फिर से पूरे स्टार्टिंग से शुरू होता है, जिससे उसे फिर से पूरे डेटा को लोड करना पड़ता है और इसी वजह से आपके प्रोसेसर और Battery पर भी काफ़ी ज़्यादा लोड पड़ता है। तो अब से आप उन्हीं ऐप्स को रिसेंट टास्क से हटाएं जिसे शायद आप पूरे दिन में फिर यूज़ नहीं करोगे, और बाकी सबको बैकग्राउंड में ही रन करने दें। हम सब अपने कंप्यूटर या Mobile स्क्रीन को क्लीन रखने के लिए उस पर किसी क्लीनर स्प्रे से स्प्रे करके उसे किसी साफ कपड़े से क्लीन कर देते हैं, और कोरोना के बाद से लोग सैनिटाइजर से स्क्रीन को क्लीन करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ऐसा करने से आपका डिवाइस ख़राब हो सकता है? क्योंकि जब हम किसी क्लीनर को स्क्रीन पर डायरेक्ट स्प्रे करते हैं तब क्लीनर में मौजूद केमिकल्स बेजल्स और स्पीकर होल्स के थ्रू डिवाइस के भीतर चले जाते हैं और वो आपके डिवाइस और उसके स्क्रीन को ख़राब करने लगते हैं। और अगर ये ज़्यादा मात्रा में चले जाए तो ये आपके डिवाइस के मदरबोर्ड तक को ख़राब कर सकता है। तो इससे बचने के लिए आप किसी माइक्रोफाइबर क्लॉथ या किसी साफ कपड़े पर क्लीनर या पानी स्प्रे करके स्क्रीन को हल्के हाथ से साफ कीजिए। इससे आपका डिवाइस भी सेफ रहेगा और आपका स्क्रीन भी क्लीन हो जाएगा। आप जब नए Phone को ख़रीदते होंगे तो कई कंपनीज उन फ़ोन्स में आईपी रेटिंग प्रोवाइड करती हैं, जिससे हमें पता चलता है कि वो Phone कितना वाटर और डस्ट रेजिस्टेंट है। लेकिन कई लोग वाटर रेजिस्टेंट को वाटर प्रूफ समझकर स्विमिंग करने या अन्य पानी भरी जगह पर लेकर चले जाते हैं, और अगर आप भी ऐसा करते हैं
तुम लोगों को पता नहीं तुम लोग कितनी बड़ी गलती कर रहे हो।
क्योंकि वाटर रेजिस्टेंट आपके Phone में सिर्फ इसलिए होता है कि अगर आपका Phone गलती से पानी में गिर जाए या आपके Phone पर गलती से पानी गिर जाए तो आपका Phone कुछ देर तक पानी को रेजिस्ट कर सके। कई लोग अपने Phone के Battery को लेकर काफ़ी परेशान रहते हैं और वो अपने Battery के लाइफ को एक्सपेंड करने के लिए थर्ड पार्टी ऐप्स को इंस्टॉल करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ऐसे ऐप्स आपके Phone और Battery को फ़ायदा नहीं बल्कि नुकसान पहुंचाते हैं, क्योंकि ऐसे ऐप्स बैकग्राउंड में कॉन्स्टेंटली रन करते रहते हैं और ये दूसरे ऐप्स को बार बार बैकग्राउंड में बंद करते रहते हैं, जिससे आप जब दूसरे ऐप्स को खोलेंगे तो उसे स्टार्ट करने के लिए प्रोसेसर को और ज़्यादा पावर की ज़रूरत पड़ेगी और इनडायरेक्टली आपके Phone की Battery और ज़्यादा ड्रेन होने लगेगी। आप में से कई लोग अपने Phone के Charging पोर्ट और स्पीकर को क्लीन करने के लिए पिन या किसी शार्प मेटल का इस्तेमाल करते होंगे, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ऐसा करना आपके smartphone के साथ कितना बड़ा अन्याय है? क्योंकि ऐसा करने पर आपके Charging पोर्ट के कंपोनेंट्स में स्क्रैचेस आ सकते हैं और उसमें लगे चिप्स भी टूट सकते हैं। तो इसीलिए आप अपने Charging पोर्ट को किसी मेटेलिक ऑब्जेक्ट से नहीं बल्कि टूथपिक से अच्छे से साफ करिए। और बात रही स्पीकर की, तो fix my speaker dot com पर जाकर आप यहाँ क्लिक कीजिए, उसके बाद ये थोड़ी देर बजेगा और आपका स्पीकर पूरी तरह क्लीन हो जाएगा।
कई लोग अपने Phone को चार्ज लगाकर विंडो के पास रख देते हैं, जिससे उनके Phone को सोलर एनर्जी भी मिलती रहे और इलेक्ट्रिकल एनर्जी भी। लेकिन अगर आप भी अपने Phone को सन के एक्सपोजर में चार्ज करते हैं तो ये आपके Phone के लिए काफ़ी खतरनाक साबित हो सकता है, क्योंकि Phone जब चार्ज होता है तो वो हीट होने लगता है और सनलाइट की वजह से आपका Phone काफ़ी ज़्यादा हीट होने लगेगा और आपका Phone खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए Charging स्पीड को काफ़ी रिड्यूस कर देगा, जिससे आपके Phone को चार्ज होने में काफ़ी ज़्यादा समय लग सकता है और काफ़ी वर्स्ट केस में आपका Phone अपने आप शट डाउन भी हो सकता है। जब हम कोई नया Phone खरीदते हैं तो उस Phone की Battery काफ़ी तगड़ी चलती है, लेकिन जैसे ही Phone पुराना होने लगता है तो Battery की परफॉर्मेंस भी काफ़ी वीक हो जाती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि Phone की Battery पुराने होने की वजह से ज़्यादा आपकी आदतों की वजह से ख़राब हो सकती है? जी हाँ, काफ़ी लोग Phone को बार बार चार्ज करते रहते हैं, भले ही Phone में इनफ चार्ज क्यों ना बची हो। लेकिन Phone को चार्ज करने का सबसे अच्छा तरीका है कि जब आपका Phone 30 या इसके आसपास आए तभी आप अपने Phone को चार्ज में लगाएं और 80 या 85 होने पर अनप्लग कर दीजिए। और अगर आपको आपके Phone से प्यार है तो Charging परसेंट को कभी भी सेंचुरी ना मारने दें, क्योंकि बार बार Phone को 100% चार्ज करने पर Battery लाइफ बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। हम सब अपने Phone में सभी फीचर्स को बहुत मज़े में यूज़ करते हैं, लेकिन Phone में ये फीचर काफ़ी अंडररेटेड है। जी हाँ, क्या आप जानते हैं कि रीस्टार्ट आपके Phone के लिए काफ़ी अच्छा फीचर है। इसका यूज़ करने से आपका Phone काफ़ी स्मूथ चलता है और बार बार ऐप्स क्रैश के प्रॉब्लम को भी सॉल्व करता है। अगर एक शब्द में बोलूँ तो ये आपके Phone को कम्प्लीटली रिफ्रेश कर देता है, लेकिन इसका यूज़ डेली मत कीजिए, बल्कि 10 या 15 दिन के बीच बीच में कीजिए और इस फीचर को आप ज़रूर से ट्राई कीजिए। अगर आपको video थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके video को लाइक कर दीजिए। तो मैं मिलता हूं आपसे अगले video में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।